Ranawat Diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको मैं पुरुष समलैंगिकता से विषम लैंगिकता में परिवर्तन करने का एक शोध पत्र पढ़कर बता रहा हूँ। आप इसको अंत तक ज़रूर देखिए। हो सकता है ये कुछ शब्दावली है जो मनोवैज्ञानिक भाषा होने से आप लोगों को समझ में ना आए। इसको आप बार बार देखेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे, निश्चित है कि आपको ये मनोवैज्ञानिक भाषा सरलता से समझ में आ जाएगी, जो कई बार आम लोगों के समझ से थोड़ा परे होता है। मनोवैज्ञानिक इसको आराम से समझ सकते हैं। मैं डॉक्टर गुना सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको सामने एक शोध पत्र पढ़ रहा हूँ जो आप ध्यान से सुनिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मैथुन अभिप्रेरणा और निष्पादन, सेक्स मोटिवेशन एंड परफॉर्मेंस, शोधकर्ता डॉक्टर गुना सिंह राणावत, डाइटिशियन और साइकोलॉजिस्ट, माता आयुर्वेदिक दवाखाना, सापोल, राजसमंद, राजस्थान। समस्या समलैंगिकता, पुरुष समलैंगिकता से विषम लैंगिकता में परिवर्तन करना। परिचय, मनुष्य एक सामुदायिक सामुदायिक व्यक्ति है जिसमें एक घर परिवार में पारिवारिक जीवन शैली में वंश वृद्धि होना एक प्राकृतिक सुख की अनुभूति है। भारतीय संस्कृति में मनो भारतीय संस्कृति में वैवाहिक जीवन पति पत्नी दोनों के लिए संतान उत्पत्ति के लिए कुशल मैथुन प्रेरणा मैथुन प्रेरणा शिक्षण निष्पादन का कारक या निर्धारक है। मिल्टन ने कहा था, प्रेरणा सीखने के लिए एक आवश्यक शर्त है। मेरा मानना है कि पीड़ित व्यक्ति कुशल विषम मैथुन शिक्षण के लिए उत्प्रेरित हों। संज्ञात्मक प्रेरणा और प्रोत्साहन का प्रभाव मैथुन शिक्षण और निष्पादन में कई रूपों में पड़ता है। कुशल सफलता, असफलता, पुरस्कार, परिणाम के ज्ञान आदि प्रोत्साहन के अनेक रूप हैं। सहयोग, स्पर्धा, प्रतियोगिता की प्रोत्साहन के ही रूप हैं। इनका निश्चित प्रभाव व्यक्ति के मैथुन शिक्षा तथा निष्पादन पर पड़ता है। अज्ञान के कारण मौज मस्ती के परिणाम से अज्ञात होने के बाद जानकारी मिलना कि उसका कार्य कितना अच्छा हुआ, कितना बुरा हुआ, कितनी शुद्धि, कितनी अशुद्धि हुई। भारतीय समाज में प्रयोज्य को दोनों प्रकार का ज्ञान बताया जाता है।
कि नकारात्मक से सकारात्मक तुलनात्मक किए गए कार्य का निष्पादन की शुद्धता और अशुद्धता की जानकारी दी जाती है। दोनों प्रकार की अवस्थाओं में परिणाम के ज्ञान का अनुकूल प्रभाव निष्पादन देखा जाता है। फिर भी प्रत्येक प्रयास के निष्पादन की जानकारी मिलते रहने से अधिक लाभ होता है। कारण निरंतर, कारण प्रयोज्य निरंतर अपने कार्य सतर्क तथा उत्प्रेरित रहा करता है। आकर्षण परिणाम के ज्ञान का प्रभाव निष्पादन पर दो रूपों में पड़ता है। एक तो पुरस्कार के रूप में तथा दूसरा दंड के रूप में होता है। जब ये बताया जाता है कि उसका कार्य अच्छा हो रहा है तो वह पुरस्कार के रूप में पुरस्कृत महसूस करने लगता है। अतः वह अपने कार्य के प्रति अधिक प्रेरित हो उठता है। फलत उसका कार्य या निष्पादन बेहतर बन जाता है। दूसरी तरफ प्रायोज्य को जब यह पता चलता है कि उसका कार्य या निष्पादन घटिया हो रहा है तो अशुद्धियाँ हो रही है, होती तो उसे दंड का अनुभव होता है। अतः वह अपने निष्पादन में सुधार लाने का प्रयास के साथ सतर्क और प्रेरित हो उठता है। फलतः अगले प्रयास में उसका निष्पादन अपेक्षाकृत बेहतर बन जाता है। स्पष्ट हुआ कि प्रयोज्य को अपने निष्पादन के संबंध में चाहे शुद्धता का ज्ञान मिले या अशुद्धता का, दोनों अवस्थाओं में निष्पादन बेहतर व उन्नत बन जाता है। निष्पादन की प्रगति पर शुद्धता के प्रभाव का प्रत्यक्ष रूप से अशुद्धता से ज्ञान का प्रभाव प्रत्यक्ष रूप से पड़ता है। तत्परता से लाभ। विषम लैंगिक होने के लिए परामर्श के समय सही वक्त तत्परता रही तब विषम लैंगिक निर्माण में विचार होता जाता है था तथा प्रायोज्य प्रयोज्य सही प्रतिक्रिया विचार करने और समलैंगिक विचारों से अपने आप को बचाने का लाभ करता था। तत्परता की हानि। गलत तत्परता उत्पन्न विचार होने से प्रयोज्य गलत दिशा में प्रयास के विचार आते थे, जिन्हें समस्या समाधान कठिन लगता था। समस्या के विचार बदल नहीं जाते तब तक तत्परता को छोड़कर सही दिशा में सक्रिय नहीं होता था। उद्देश्य उद्देश्य प्रस्तुत अनुसंधान का उद्देश्य शिक्षण के अभ्यास से प्रायोजन को वैवाहिक दाम्पत्य जीवन में महिला के प्रति आकर्षण निष्पादन पर परिणाम के ज्ञान अभिप्रेरणा के प्रभाव को सिखाना है। उद्देश्य व्यक्ति के ज्ञानात्मक सीखने से धनात्मक स्थानांतरण की घटनात्मक प्रदर्शन का अनुसंधान किया।
ऑनलाइन परामर्श मौखिक में धनात्मक स्थानांतरण वास्तव में उद्दीपक तथा प्रतिक्रिया की समानता पर आधारित हुआ। परिकल्पना, संगत अध्ययनों के आलोक से परिकल्पना बनाई गई कि परिणाम के ज्ञान अभिप्रेरणा के प्रभाव को दिखाना, जो क्रिया के दो उद्दीपक एकांश भिन्न तथा प्रतिक्रिया एकांश अभिन्न होते हैं तो उनके बीच धनात्मक स्थानांतरण होता है। समलैंगिकता व्यवहार तथा विचारों का प्रभाव वाला व्यक्तित्व आसानी से बदले जा सकते हैं। प्रयोज्य परिचय, प्रयोज्य का नाम अनिल कुमार, यौन पुरुष, आयु 29, शिक्षा स्नातक। प्रयोज्य का नाम गोपनीय रखा गया है। सामग्री एक स्मार्टफोन व व्हाट्सएप, ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए और एक रजिस्टर लेखन के लिए। अनुसंधान की कार्यप्रणाली, मौखिक अभ्यास के साथ अनुसंधानात्मक विकल्प। योजना, प्रयोज्य के पास एक स्मार्टफोन, बिना रुकावट, बेझिझक स्थान का चयन के साथ के एक निश्चित समयावधि तय किया गया। महीने में 10 ऑनलाइन परामर्श नियंत्रित अवस्था में प्रयोज्य समझा दिया गया था। फिर प्रयोज्य को अंतर्निरीक्षण प्रतिवेदन लिया गया तथा दोनों अवस्थाओं के परिणामों का तुलनात्मक अध्ययन किया। फिर देखा कि धनात्मक स्थानांतरण हेतु घटित हुआ या नहीं। अंग्रेजी आधुनिक दवाओं से छुटकारा दिलाना था, जो तीन प्रकार की दवाएं थी, जाहिनिन 1000 S R, fluoxetine 20 milligram, tofisopam 50 milligram. परीक्षण सामग्री मेरे द्वारा निर्मित शाब्दिक श्रवण प्रश्नोत्तरी आवश्यकता अनुसार स्पष्टीकरण पूछ लिया जाता था, प्रतिक्रियाओं को लिख दिया जाता था। व्यक्तित्व के लक्षण लज्जा, गंभीरता, संकोचशीलता, रूढ़िवाद, स्नायु विकृति, न्यूरोटिज्म, स्नायु विकृति की पहचान अधिक देखी गई, चिंता से ग्रस्त, संदेह की प्रवृत्ति, संवेगात्मक नियंत्रण की कमी देखी, भ्रम के साथ विभ्रम भी पाया, स्थिरता के मध्य चिंता, विचारों में अस्थिरता एवं असंगति, संवेगात्मक अनियंत्रण, कल्पना की अधिकता, एकाग्रता की कमी, कमजोर याददाश्त और तनाव से पीड़ित पाया गया। बोलने की प्रवृत्ति उपचार लेने के कारण सच धीरे धीरे झूठ से सच में अग्रसर हुआ।
अंतर्निरीक्षण रिपोर्ट, परिणाम एवं व्याख्या। अधिगम स्थानांतरण, मौखिक सीखने के धनात्मक स्थानांतरण की घटनाओं के श्रवण शक्ति से कौशल सहायता करता रहा। निर्देशन निर्देशन की पालना के प्रायोज्य हमेशा तत्पर रहा था। शुरू में ये काम प्रायोजक को कठिन लगा कि काम मुझे, मुझसे होगा कि नहीं होगा। कुछ समय बाद ये कठिनाई दूर हो गई। पहले कठिन सवाल समस्याओं के समाधान के बाद उसको वैवाहिक ज़िंदगी सुनहरी दिखने लगी। विवेचना एवं निष्कर्ष। प्रयोज्य से परिणाम पूछताछ से ज्ञात हुआ कि मेरी परिकल्पना सही प्रमाणित हुई कि परिणाम के ज्ञान अभिप्रेरणा से मिलने से निष्पादन बेहतर बन जाता है। नियंत्रित अवस्था में प्रयोज्य को उसके द्वारा किए गए निष्पादन के संबंध में जानकारी देता रहा था। इस प्रकार परिणाम ज्ञान हो जाने से अशुद्धियाँ बहुत घट गई। निष्पादन के गुण में काफ़ी उन्नति या प्रगति हो गई थी। प्रयोज्य के नियंत्रण अवस्था में नियंत्रण अवस्था की अपेक्षा प्रयोगात्मक अवस्था में बहुत कम त्रुटि की और उसका निष्पादन काफ़ी उन्नत बन गया। अनुसंधान से ज्ञात हुआ कि शिक्षा के अंतर्निरीक्षण प्रतिवेदन से भी निष्पादन पर परिणाम के ज्ञान अभिप्रेरणा का अनुकूल प्रभाव प्रमाणित होता है। निम्न तीन प्रकार की आधुनिक एलोपैथिक दवाइयाँ, जाइनिन 1000 S R, fluoxetine 20 milligram, tofisopam 50 milligram दवाओं से छुटकारा मिल गया। मानसिक तनाव चिंता से मुक्ति मिली। वर्तमान वैवाहिक जी, जीवन कुशलतापूर्वक हर्ष से अपनी जीवन साथी के संग जी रहा है। निष्कर्ष, प्रस्तुत अनुसंधान के आधार पर निष्कर्ष निकलता है कि परिणाम के ज्ञान अभिप्रेरणा के कारण निष्पादन उन्नत बन जाता है। परिणाम के ज्ञान होते रहने पर व्यक्ति को अपनी त्रुटि सुधारने तथा अपने निष्पादन को और भी अच्छा करने का अवसर मिलता है। संदर्भ V M O U Kota, M S I को 101 और एम एस I को 10। WhatsApp number nine eight two nine zero eight five nine five one.
तू ही मेरी मंजिल। कांटों से खींच के ये आंचल, तोड़ के बंधन बांधे पायल।
का आँगन होगा, रिमझिम बरसता सावन होगा, झिलमिल सितारों का आँगन होगा, रिमझिम बरसता सावन होगा।